Hello everyone and welcome to officers Adda247। तो कैसे चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? और आपको भी पता है कि हम अभी चल रहे हैं सेवन डे स्पेशल सेशन में, जहां पे रोज हम एक न्यू न्यूमेरिकल को सॉल्व कर रहे हैं, क्योंकि ये न्यूमेरिकल्स ऐसे न्यूमेरिकल्स हैं जो आपको एग्जाम में अगर आ गए तो यहाँ पे आप तभी सॉल्व कर पाएंगे जब आपको पता हो कि ट्रिक क्या है या इसमें फॉर्मूला क्या है। ठीक है, तो याद रखिएगा आपका बहुत बड़ा हेल्प करने वाला है एग्जाम में ये कैलकुलेटर। तो ये कैलकुलेटर ना आपको आज से यूज करके देखना है कि कैसे आप इसको अपना हैंडी बना पाएंगे। अदरवाइज अगर आप सोच रहे हैं ना एक रात पहले आप इस पर एकदम परफेक्ट हो जाएंगे, तो ये बिल्कुल गलत है। ठीक है, जैसे अपन नया फ़ोन भी लेके आते हैं तो क्या होता है, पहले हम उसको एक दो दिन चलाते हैं तो हमें कुछ समझ नहीं आता, बट जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है हम उसको चलाने लगते हैं तो हम अब आंख बंद करके भी बता सकते हैं कहाँ क्या है, करेक्ट। तो वैसे ही आपका ये कैलकुलेटर है। अगर आपको टाइम अपना जो केवल टू आवर्स है उसमें अपना पूरा क्वेश्चन सॉल्व करना है, और आपको भी पता है अराउंड वन ट्वेंटी क्वेश्चन आने वाले हैं, तो उसको सॉल्व करने के लिए आपको क्या चाहिए, कैलकुलेटर चाहिए। रिमेंबर, ठीक है। तो याद रखिएगा ये सेशन आप लोगों के लिए कैलकुलेटर के साथ कैसे यूज करना है, कैसे सॉल्व करना है, वो बहुत हेल्पफुल करने वाला है। ठीक है, और ये सेशन प्लीज़ आप लोग पहले लाइक कर दीजिए और आपके जो भी कलीग्स और जो भी फ्रेंड्स हैं उनके साथ जल्दी से शेयर कर दीजिए, ताकि उनका ये जो JAIIB का अटेम्प्ट है ये उनको भी क्लियर हो जाए, उनको भी प्रमोशन मिले और साथ में आपको भी प्रमोशन मिले। ठीक है, तो यहाँ वहाँ बार बार यहाँ वहाँ जाने से अच्छा है कि एक जगह एक स्पॉट हमें ऐसी मिल जानी चाहिए। तो चलिए आज का अपना जो टॉपिक है देख लेते हैं क्या है, वो है हमारा डिविडेंड ग्रोथ मॉडल। कि आखिर एग्जाम में जब आपको आएगा डिविडेंड ग्रोथ मॉडल पे क्वेश्चंस, तो आपको कैलकुलेटर की हेल्प से कैसे जल्दी से सॉल्व करना है, क्योंकि वहां पे अगर आप ऐसा वन टू थ्री फोर करके रखने लग गए तो, तो बहुत टाइम जाने वाला है, करेक्ट। चलिए तो आ जाते हैं और शुरू करते हैं अपना आज का सेशन। पर बिफोर स्टार्टिंग हम थोड़ा सा इसका थ्योरी देख लेते हैं कि आखिर ये क्या होता है। ठीक है, एक मिनट दीजिए। चलिए, डिविडेंड ग्रोथ मॉडल अप्रोच ये क्या कहती है, this approach assumes that the current market price of firm's equity is equal to the present value of all the dividends expected to be paid by the firm in future, discounted at the required rate of it. ठीक है, यहाँ पे आपने देखा कई सारी चीजें बोली जा रही है। सबसे पहले जब आपने शुरू किया पढ़ना तो सबसे पहले आपने क्या देखा, करंट मार्केट प्राइस। ठीक है, क्या बोला जा रहा है कि ये अप्रोच एज्यूम करता है कि जो हमारी करंट मार्केट प्राइस है, ठीक है, हमारे फर्म की, एक फर्म्स इक्विटी, ये किसके इक्वल है, ये हमारे प्रेजेंट वैल्यू के इक्वल है। ठीक है, जो हमारा करंट मार्केट प्राइस है वो क्या इक्वल हो रहा है, प्रेजेंट वैल्यू के इक्वल बताया जा रहा है। Of all the dividends expected, present value of what, of all dividends, जो भी हमको डिविडेंड्स मिलने वाले हैं फ्यूचर में, तो उसके इक्वल हमारा करंट मार्केट प्राइस है, ठीक है, जो कि पे होगा by the firm in the future. अब ये जो डिविडेंड से कब मिलने वाला रहता है, फ्यूचर में, बट हम उसको डिस्काउंट रेट करके आज लेके आ रहे हैं, और आज जब लेके आते हैं तो वो क्या होता है, वो इक्वल टू हो जाती है हमारी करंट मार्केट प्राइस। और ये जो डिस्काउंट वर्ड मैंने यूज किया, आगे पढ़िए कि discounted at the required rate of return, यहाँ जो मैंने अभी आपको यूज करके बताया ना डिस्काउंट किया, तो ये जो डिस्काउंट किया उस पर जो मैंने एक रेट यूज किया वो क्या होता है हमारा रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है। ऐसे रेट से डिस्काउंट करना कि वो हमारे आज की वैल्यू बता पाए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, जो भी हमारा फ्यूचर के डिविडेंड्स है उनको हम डिस्काउंट करेंगे और लेके आएंगे क्या, उसको बताएंगे कि वो इक्वल टू होता है हमारे करंट मार्केट प्राइस। अब आखिर ये सब क्यों करते हैं? ये हम इसलिए करते हैं कि अगर हम अगर इन्वेस्ट करने जा रहे हैं किसी कंपनी ऑर्गेनाइजेशंस में, तो हमें पता तो चले कि हमको जो ये फ्यूचर में डिविडेंड्स मिलने वाले हैं, तो अगर वो हमारे करंट मार्केट प्राइस से हमको ज़्यादा मिल जाता है उसको डिस्काउंट करके, तो, तो बहुत अच्छी कंपनी है, करेक्ट। बट वहीं अगर हमारे करंट मार्केट प्राइस से वो कम हो जाता है प्रेजेंट वैल्यू निकाल के, तो ऐसी कंपनी में हमको इक्विटीज़ या हम उस पर इन्वेस्ट करना थोड़ा टफ हो जाता है, ठीक है। हम ऐसी जगह कहाँ क्यों जाएंगे जहाँ घाटे का सौदा है, हम ऐसी जगह चूज ही नहीं करना चाहते, ठीक है। तो यहाँ पे हमको याद रखना है, एक तो करंट मार्केट प्राइस जो कि इक्वल टू होगा present value of all future हमारे जो डिविडेंड्स है उसको हम डिस्काउंट करके आज लेके आते हैं। और यहाँ पे हमें एक और चीज़ चाहिए, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे अब देख लेते हैं हमको क्या फॉर्मूला यूज करना रहता है जब आएगा क्या, डिविडेंड ग्रोथ मॉडल। चलिए सबसे पहले देखते हैं हम लोग present market value. Present market value कैसे कैलकुलेट होगी, हमने देखा कि जो भी डिविडेंड्स है हमारे, ठीक है, उसको डिवाइड बाय क्या करेंगे, required rate of return minus growth rate per year, growth rate per year, ठीक है। या फिर आपको क्या पूछा जा सकता है, या तो पूछा जा सकता है रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कि आखिर क्या रिटर्न आपका जो रेट है वो यूज होगा, ठीक है। तो उसमें क्या यूज करना है आपको, present market value divided by dividend in the first year plus growth rate per year. देखिए ये दो अलग फॉर्मूले नहीं है, दो अलग फॉर्मूले नहीं है, इसी फॉर्मूले को याद सम, अगर आप याद कर लेते समझ जाते हैं तो उससे यही फॉर्मूला निकल के आया। यहाँ पे क्या पूछा गया, यहाँ क्या पूछा गया, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न। तो ये रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न हमें चाहिए, तो हमको अगर ये फाइंड आउट करना है तो क्या होगा, ये रिक्वायर्ड रेट रिटर्न कहाँ चला जाएगा, इस साइड चला जाएगा, ठीक है। ये किधर चला जाएगा, इधर चला जाएगा, हर चीज अपोजिट चली जाएगी। तो इससे क्या पता चलेगा आपको, हर चीज अब अपोजिट चली जाएगी, तो यहाँ पे आप आसानी से कैलकुलेट करके ये वाला फॉर्मूला बना पाएंगे, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला बना पाएंगे।
सेम फॉर्मूला है, कुछ नया फॉर्मूला नहीं है, वो फॉर्मूला से ही ये वाला फॉर्मूला बना है। चलिए अब शुरू करते हैं कैलकुलेट करना, ठीक है। याद आपने देख लिया, एक बार फॉर्मूला देख लीजिए। Present market value equal to what, dividend in first year divided by required rate of return minus growth rate per year, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका प्रेजेंट मार्केट वैल्यू आ जाएगा, प्रेजेंट मार्केट वैल्यू आ जाएगा। और अगर आपको पूछ लिया जाता है रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना है, तो present market value divided by dividend in first year plus growth rate, ठीक है। ये आपके फॉर्मूलेज है जो आपको समझ आ जाने चाहिए, एक बार देख लीजिए आप लोग। फिर शुरू करते हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करने के, एग्जाम में आखिर कैसे हमें सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए तो आते हैं नेक्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है, शुरू करिए पढ़ना। क्या लिखा है, if the present market value कितना है, hundred face value, ten face value है, equity shares of the firm is what, hundred, dividend expected in the first year is ten percent and the expected growth rate कितनी है इन डिविडेंड इज फोर परसेंट। यहाँ पे आपको क्या दे दिया है, जी दे दिया है फोर परसेंट, करेक्ट। उसके बाद और क्या क्या दे दिया है आपको, डिविडेंड बता दिया है कितना, टेन परसेंट, ठीक है। और उसी के बाद आपको क्या दे दिया, इक्विटी शेयर कितना है, हंड्रेड, ठीक है। चलिए एक बात याद रखिएगा, फॉर्मूला देख लीजिए। और हमको लास्ट में क्या पूछा जा रहा है, एक मिनट, लास्ट में क्या पूछा जा रहा है कि what will be the required rate of return on firm's equity capital, क्या रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न होगी। तो इसका फॉर्मूला क्या था, रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न पूछा जा रहा है, तो रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न में equal to present market value. चलिए present market value divided by dividend in first year plus growth rate, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, required rate equal to what, आप लोग भी बताइए, यही है, ऐसे ही है, करेक्ट। चलिए अब आप लोग को मैंने फॉर्मूला भी लिख के दे दिया, जल्दी से सॉल्व करके बताइए, जल्दी से सॉल्व करके बताइए। हमको बस यहाँ पे फिल करना है डेटा, ठीक है। बस आपका अब क्या यहाँ पे आता है काम कि आपको बस फिल करना है यहाँ डेटा। प्रेजेंट मार्केट वैल्यू कितनी दी है, ये फर्स्ट टाइम पे दिया हुआ था क्या कि आपका जो वैल्यू है वो हंड्रेड है, करेक्ट, हंड्रेड दिया हुआ है। और उसके बाद क्या बोला हुआ है, डिविडेंड, डिविडेंड कितना बोला है, प्लस ग्रोथ, ग्रोथ कितनी बोली हुई है आपको, फोर। बताइए कितना आंसर आएगा, इतना ही आ रहा है, तो रिक्वायर्ड रिटर्न बोला हुआ है, इसका आंसर है ए, करेक्ट। इसका आंसर क्या होगा, ए। समझ आ रहा है आप लोगों को? एक बार आप लोग भी सॉल्व करिए, समझ आ रहा है आप लोगों को?
चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि है company's X Y Z stock is expected to pay a dividend of what 2 next year. ठीक है, the dividend is expected to grow at a constant rate of what 5% year. If the required rate of return on the stock is what 10%, what is the current price of the stock according to dividends growth model? वही मॉडल जो हमने अभी पढ़ा है, जो हमने फॉर्मूलेज देखे हैं, यहाँ पे हमें क्या पूछा जा रहा है, current market price, current market price. ठीक है, तो करंट मार्केट प्राइस में हमको यहाँ पे क्या क्या गिवन है, अ, गिवन है पहले वो लिखना शुरू करते हैं। क्या क्या गिवन है हमें, एक तो पता है डिविडेंड कितना मिलने वाला है, 2 मिलने वाला है, और कितना रेट है हमें रेट भी दे दिया गया है, पत-, बढ़िया, 5% पर ईयर। ठीक है, उसके बाद हमें और क्या दिया हुआ है, उसके बाद हमें, अ, ओके सॉरी सॉरी, ये 5% ग्रोथ है और रेट हमको दिया हुआ है 10% का। ठीक है, और रेट हमको दिया हुआ है 10% का। हमको क्या पूछा गया है, सी एम पी। चलिए कैलकुलेट करके बताइए एक बार आप लोग, कैलकुलेट करके बताइए एक बार आप लोग, फॉर्मूला क्या था इसका, dividend divided by required rate minus growth, correct, यही था, शॉर्ट में लिखा है मैंने। चलिए फिल करना शुरू करिए डेटा और बताइए क्या आंसर आने वाला है। फिल करना शुरू करिए और बताइए क्या आंसर आने वाला है। डी हमको दिया हुआ है, आर दिया हुआ है, डी कितना दिया हुआ है, डी दिया हुआ है आप लोगों को 2, करेक्ट। आर कितना दिया हुआ है, आर दिया हुआ है 10%, जीरो पॉइंट, जी कितना दिया हुआ है, 0.05। चलिए तो बताइए कितना आंसर आ रहा है, 2 divided by 0.1 minus 0.05 is how much, तो आपका आंसर कितना आ रहा है, current market price that is 40। And आपका कौन सा ऑप्शन है, ए, ऑप्शन ए। ठीक है, ऐसे आपको सॉल्व करने हैं एग्जाम्स में, ऐसे आपको ये सॉल्व करना है एग्जाम्स में। चलिए फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यस, और शु-, शुरू करते हैं पढ़ना कि company X Y Z stock is expected to pay a dividend of what 3 next year. The dividend is expected to grow at a constant rate of what 6% per year. If the required rate of return on the stock is 12%, what is the current price of the stock according to dividends growth model? Again हमको यही पूछा गया है जो हमने लास्ट टाइम सॉल्व किया है, आप लोग इसको जल्दी से सॉल्व करिए। ठीक है, आपको एक तो यहाँ बता दिया गया है डिविडेंड, यहाँ पे आपको दे दिया है डिविडेंड 3 मिलने वाला है, और यहाँ पे आपको ग्रोथ का रेट भी दिया हुआ है 6% पर एनम, और यहाँ पे आपको आर भी दिया हुआ है कितना है 12%। ठीक है, अब आपको दोबारा से क्या पूछा जा रहा है, current market price. Current market price क्या होता है, डिविडेंड आर माइनस जी, यही होता है।
अभी तक आप लोग के आंसर्स आ जाने चाहिए थे। एग्जाम में इतना देर थोड़ी ना आपको सोचने मिलेगा, हमने तो सेम ऐसा ही इसके पहले वाला भी सॉल्व किया है। चलिए जल्दी से सॉल्व करिए और बताइए। और प्लीज़ ये सेशन अपने जो भी कलीग्स है, जो लोग भी JAIIB का एग्जाम देने वाले हैं, बिकॉज कभी भी आपका ये पेपर टफ हो सकता है, तो उन लोग के साथ ज़रूर शेयर करिएगा, ठीक है। चलिए डी क्या होता है, 3 पुट करते हैं। आर कितना दिया हुआ है हम लोगों को, 12%, और वहीं पे जी कितना दिया हुआ है, 0.06। बताइए क्या आंसर आ रहा है। बस आपको 3 डिवाइडेड बाय 0.06 करना है, कितना आ रहा है बताइए। आपका आंसर आ रहा है ऑप्शन अगेन ए। सारे ऑप्शंस ए ही आ रहे हैं इस बार तो लग रहा है। <laughs> चलिए फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। ऐसे आपको एग्जाम में सॉल्व करना है, ऐसे ही आपका लेवल रहेगा एग्जाम में। कभी वो रिटर्न पूछ सकता है, पहले हमने सॉल्व किया उसके बाद यार पूछ सकता है कितना करंट मार्केट प्राइस है। चलिए फिर शुरू करते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि dividend growth model approach is widely used under what. ये एक डिविडेंड ग्रोथ मॉडल किसके अंडर हम पढ़ते हैं, ठीक है। ऑप्शन है कि cost of preference capital, second है कि cost of debt, cost of equity capital या नन ऑफ द अबव। बताइए किसके अंडर हम लोग ये पढ़ते हैं, किसके अंदर अंडर हम लोग ये टॉपिक कवर करते हैं। अगर आप प्रेफरेंस सोच रहे हैं तो गलत है, डेट सोच रहे हैं तो गलत है। ये हम पढ़ते हैं कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैपिटल के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं, ठीक है। तो एक बार जल्दी से हम लोग क्या करते हैं, रिवाइज कर लेते हैं कि हमने क्या क्या देखा था फॉर्मूला। यहाँ पे हमने देखा था एक प्रेजेंट मार्केट वैल्यू, जहाँ पे ये डिविडेंड ग्रोथ मॉडल से यूज करनी है, ठीक है। इक्वल टू क्या होगा, dividend in the first year divided by required rate of return minus growth rate per year, ठीक है। उसी को जब आप थोड़ा सा चेंज करेंगे, सेम फॉर्मूला को बस प्लेसेस चेंज हो रही है। इस बार क्या है, required rate of return equal to present market value divided by dividend in first year plus growth rate per year, ठीक है। इससे क्या निकल के आ जाएगा आपका रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न। याद रखिएगा ये दो फॉर्मूले सेम जिससे ही बने, बस आपको ये वाला समझ के रखना है, ये वाला याद रखना है, नीचे वाला ऑटोमेटिकली आपको आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको ग्रोथ भी पूछेगा ना तो आप ग्रोथ भी निकाल पाएंगे, बस आपको ये फॉर्मूला याद रखना है। ये वाला फॉर्मूला बहुत ज़रूरी है याद रखने के लिए, इसी से निकल के ये आ रहा है, ठीक है। इसी से अगर पूछ लिया ग्रोथ क्या है तो इसी को आपको तो चेंज करना है और ग्रोथ निकाल लेनी है, ठीक है। चलिए तो आज का सेशन हम यहीं पे एंड करते हैं।
ठीक है। और अगर आप स्टूडेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं जो अभी देने वाले हैं JAIIB 2024 और अभी भी आपको लग रहा है कि इतने सारे न्यूमेरिकल्स के जो फॉर्मूले हमें नहीं समझ आ रहे हैं, डोंट वरी, बस आपको क्या करना है, आपको जाना है तो अड्डा 247 की साइट में, जहाँ पे JAIIB 2024 में सिलेक्ट होना है और आपको चले जाना है JAIIB के महापैक में, ठीक है। इस महापैक में आपको हर चीज़ मिल जाएगी। यहाँ पे आपको फुल फ्लेज क्लासेस, अगर आपका बेसिक्स ही अभी तक क्लियर नहीं है तो वो बेसिक्स भी ठीक करने का टाइम आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो क्रैश कोर्स आ रहा है, जहाँ पे दोबारा से आप उसको रिवाइज कर सकते हैं। उसी के साथ फिर अगर आपको लगता है कि अभी भी आप न्यूमेरिकल्स में होल्ड नहीं ला पा रहे तो आप हमारे न्यूमेरिकल बैच में भी यहीं से आके एनरोल कर पाएंगे, ठीक है। इसी के साथ यहाँ पे आपको देखिए क्या क्या मिल जाएगा। आपको मिलने वाला है थ्री प्लस थ्री मंथ्स की भी वैलिडिटी, सिक्स प्लस सिक्स मंथ्स की भी, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मंथ्स की भी। बट याद रखिएगा अब आपको ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, तो थ्री प्लस थ्री मंथ्स की ये वैलिडिटी अभी अभी लिमिटेड टाइम के लिए लेके आया हुआ है। और यहाँ पे आपको 600 आवर्स का ऑनलाइन क्लासेस भी मिलने वाला है, 447 टेस्ट सीरीज, 207 ई बुक्स, 1189 वीडियोस भी। बट ये सब तब आपको मिलेगा जब आप यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं coupon code that is Y895। यहाँ पे आपको एंटर करना है, अप्लाई होगा तो आपका यहाँ पे डिस्काउंट हो जाएगा, देखिए 79%। और जो पहले आपका 22,000 था अमाउंट, वो रिड्यूस होकर अब होने वाला है 4619, ठीक है, 4619 हो जाएगा। और इसी के साथ आपको एक और चीज़ बता दूं कि आपको यूज़ करना था कोड Y895। बट अगर आप ये साइट से जाके लेते हैं तो यहाँ पे आपको केवल कितना मिल रहा है, देखिए 79%, कितना मिल रहा है 79%, करेक्ट। बट अगर आप ऐप यूज़ करते हैं तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा 1% का एक्स्ट्रा और डिस्काउंट। ऐप जो है अड्डा 247 का, वहाँ पे जाके आपको बस वो डाउनलोड करना है, एंड्रॉइड या आईओएस दोनों में डाउनलोड हो जाएगा, बस आपको जाके उसे डाउनलोड करना है। और वहाँ पे जब आप जाएंगे तो 79 तो मिल ही जाएगा, ये कोड यूज़ करेंगे, प्लस उसके साथ आपको कॉइन का 1% ऑफ भी मिल जाएगा, ठीक है। अब देरी मत करिए, अप्रैल भी ख़त्म ही होने वाला है, 10 डेज बच चुके हैं टेंटेटिवली। जब जल्दी जल्दी पढ़ना शुरू करिए ताकि आपको भी प्रमोशंस जल्दी मिल पाए। All the very best and thank you for watching.